सर फिल्म का मेकिंग बहुत ही बढ़िया है और गेटअप सर ने जो डायरेक्टर हैं राजेंद्र मौर्य जी ने, उन्होंने मुझे कुछ दिन पहले कांटेक्ट किया, फिर वो बोले कि ऐसा है कि इसमें दाढ़ी वगैरह रहेगा और इस तरीके से मुझे मतलब फिटनेस वगैरह चाहिए। तो मैं तैयारी कर रहा था और उनके विश्वासों पे खरा भी उतर रहा हूँ। ऑडियंस काफ़ी पसंद भी कर रही है हम लोग के काम को।
कितना महीने लगा आपको जो है ये सब पूरा अपने को फिट करने में, लुक लेने में?
सर वैसे तो मैं क्लीन सेव ही रहता हूँ हमेशा, और इसके लिए तो ऑलमोस्ट फाइव मंथ तो हो ही गए हैं इसके शेव रखते हुए।
जी।
जी।
और क्या क्या ट्रेनिंग लेना पड़ा इस रोल के लिए आपको?
ट्रेनिंग वगैरह वही एक्सरसाइज, जिम वगैरह ये सब मैं कंटिन्यू किया हूँ, तो डाइट वगैरह पे ध्यान दिया हूँ, बस ऐसे ही चल रहा है।
तो ये फिल्म कैसे आपको मिली?
ये सर जैसे राजेंद्र मौर्य जी ने जो अपना स्टोरी लिखा था और फिर मेरे बारे में उन्होंने जाना कि हाँ कोई आर्यन नाम का लड़का है, मैं देवरिया से बिलोंग करता हूँ, उनको मालूम पड़ा और उनको बिल्कुल न्यू फेस ही चाहिए था, तो उन्होंने मुझसे कांटेक्ट किया। फिर बोला कि बाबू ऐसा ऐसा चीज़ है और ये चीज़ मुझे चाहिए। उनको लगा कि नहीं ये लड़का कर सकता है, तो मुझ पर बिलीव किया, तो बस।
पहली बार भोजपुरी ऐसी फिल्म है जिसमें हीरोइन हीरो के साथ नहीं है, तो बिना हीरोइन वाली फिल्म आपने किया, इस पर आपने सोचा नहीं भाई हीरोइन चाहिए आपको?
जी। नहीं सर देखिए क्या है ना, मुझे हीरो हीरोइन से मतलब नहीं है। हीरोइन वो वाला मैं करना नहीं चाहता हूँ, सच बोलूँ तो। ये नहीं कि इसमें हीरोइन नहीं है तो मैं बोल रहा हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है। मुझे हीरोइन ना मिले, लाइफ तक हीरोइन ना मिले, मैं करने को तैयार हूँ। हाँ, लेकिन वो फिल्म हो, सामाजिक हो, समाज में कुछ छाप छोड़े, वैसा मैं करना चाहता हूँ। थोड़ा सा हट के करना चाहता हूँ, जैसे आज के टाइम में साउथ वगैरह में होता है, मुझे वो पसंद है और मैं हीरोइन पे नहीं जाना चाहता हूँ। टॉपिक कॉन्सेप्ट हमारा बेहतर होना चाहिए और मैं उस पर वर्क करना चाहता हूँ। मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ इस फिल्म को करके।
फिल्म के प्रोड्यूसर के बारे में क्या कहना चाहेंगे?
फिल्म के producer doctor I D Sagar ji हैं और प्रियंका जी हैं, शैलेंद्र जी हैं, बहुत अच्छे इंसान हैं ये लोग। उन लोग को भी काफ़ी सहयोग कर रहे हैं वो लोग हर चीज़ में, उनका है ही तो सहयोग है ही, अच्छे हैं। और भी आगे बात चल रही है न्यू मूवीज़ के उसमें।
और क्या क्या लोकेशन है यहाँ का देखने के मऊ में, कहाँ कहाँ शूट किया आपने?
हाँ, मऊ में हम लोग इस साइड में क्या बोलते हैं कि बड़हलगंज साइड में काम किए हैं, दोहरी घाट किए हैं और मऊ के और भी जो कुछ रोडली एरियाज हैं वहाँ पे हम लोग काम किए हैं। अच्छा लगा है काम करके। लोकेशन एकदम नेचुरल, एकदम बहुत ही अच्छा लोकेशन हम लोग को मिला है। जैसा रिक्वायरमेंट था, ज़रूरी था, वैसा हम लोग को मिला है।
जी, डायरेक्टर साहब के बारे में क्या कहना चाह रहे हैं?
जी। डायरेक्टर साहब के बारे में जितना मैं बोलूँ वो सब कम है। वो इसलिए कम है कि एक तो इंसान वो दिल के बहुत ही अच्छे हैं और मुझे उन्होंने कास्ट किया, उनको लगा कि ये लड़का कर सकता है, तो मुझे वो बहुत पसंद है और उनके मैं जो उम्मीद रखते थे मैं उस पर खरा उतर रहा हूँ। बहुत अच्छे हैं वो और मैं आशा करता हूँ कि मुझे आगे भी वो चांस देते रहें।
आपके साथ एक चाइल्ड आर्टिस्ट बैठे हैं, बताना चाहेंगे?
जी हाँ, ये ये खुद से अपने मुंह से ही अपना इंट्रोडक्शन दे देंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। ये मैं पहले मैं बता दूं कि इसमें मेरा नाम गोधन है और ये गोधन का कैरेक्टर कर रहे हैं बचपन का। तीन गोधन है इसमें, मैं बड़ा हूँ, उनसे छोटा ये हैं और इनसे छोटा एक और बच्चा है और तीनों मुझसे ज़्यादा बेहतर ये दोनों बच्चे कर रहे हैं। ये बच्चा हो गया, एक बच्चा और है, वो भी बहुत ही अच्छा कर रहे हैं सब। तो मैं चाहूँगा कि ये खुद बोलें अपने <laughs> ज़बान से, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दिया जाए सर को।
जी बाबू अपना नाम बताइए और आपने क्या अभी रोल किया था?
मेरा नाम डॉन शिवम सागर है। मैंने इसमें गोधन का छोटा रोल किया था।
क्या तो कैसा आपको जो जो रोल मिला, क्या डायलॉग बोलने पड़े थे, कैसे समझाया गया था आपको कि ये करना है?
गाने में मैं
हाँ।
गाने में है ये एक्चुअली क्या है ना कि डायलॉग्स
तो अभी किनके साथ आपने सीन किया?
नाम पता है आपको? क्या नाम था उनका सर का जिनके साथ आप किए हैं?
हीरा यादव।
हम्म।
हाँ, हीरा लाल यादव जी।
तो आपके पिताजी के जैसे ट्रीटमेंट कर रहे थे अभी आप।
हम्म।
हाँ। तो इसके पहले भी आपने एक्टिंग किया है?
नहीं नहीं पहले पहले ही।
तो आपको एक्टर बनना है?
हाँ।
एक्टर बनोगे? चलिए तो रोज़ शूटिंग देखने आप आते हैं?
हम्म।
तो शूटिंग में क्या क्या देखा, हीरो हीरोइन कैसे लग रहे थे?
ठीक।
ठीक लग रहे थे? खूब अच्छा लग रहा है हीरो शूटिंग देखना।
हाँ।
जी जी। और सर अब बताइए, आपके साथ जो एक एक्ट्रेस हैं मुंबई से चल के आई हैं, स्क्रीन शेयर की, क्या कहना चाहेंगे?
जी हाँ जी हाँ जी हाँ। ये साइना जी हैं और साइना जी इसमें मेरी बहन का कैरेक्टर कर रही हैं और इसमें सब कुछ इन्हीं के ऊपर डिपेंड है। फिल्म की जो स्टोरी है वो भाई बहन पे है और कुछ ऐसा हादसा हो जाता है जिसको मतलब भाई उसको आगे बढ़ाता है। स्टोरी में ये सब है और बहुत अच्छे हैं, बहुत टैलेंटेड है। मुझे इनसे बहुत कुछ सीखने को मिलता है, काफ़ी इनके पास अनुभव है। मुझे बीच बीच में टिप्स वगैरह भी देते रहते हैं कि आर्यन जी ऐसा कीजिए वैसा कीजिए, तो मुझे तो बड़ा अच्छा मतलब और जितने यहाँ पे टेक्नीशियन हैं, जितने भी इस प्रोडक्शन के मेंबर्स हैं, सब बहुत अच्छे हैं। सब कोई सब कोई मुझे सिखाता है, बताता है, क्योंकि मैं नया हूँ, अभी बहुत कुछ सीख रहा हूँ धीरे धीरे। बहुत सी कमियाँ हैं लेकिन उसको कोशिश कर रहा हूँ कि दूर किया जाए। बाद बाकी साइना जी आप कुछ बताइए।
जी साइना जी क्या कहना चाहेंगे?
नमस्कार अ, मैं ये कहना चाहूँगी हमारी फ़िल्म की शूटिंग चल रही है जो बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही अलग फ़िल्म है क्योंकि अ, सब बोलते तो हैं you know family film बनाएंगे या फिर अ, समाज को आईना दिखाएंगे बट बोलने में करने में बहुत फ़र्क होता है। तो ये एक्चुअली वैसी ही फ़िल्म है कि हम एक जात है जिसको हम इग्नोर करते हैं, भले हमें ज़रूरत उसी की होती है बट हम उसको इग्नोर करते हैं। तो ये उसी के ऊपर एक फ़िल्म है और जो भाई बहन का रिश्ता है जो बहुत कम डेयरिंग करते हैं you know भाई बहन के ऊपर लेके फ़िल्म बनाने का, वो हमारे सर ने डेयरिंग किया है भाई बहन के ऊपर लेके फ़िल्म बनाने के लिए।
तो बहुत बेहतरीन फिल्म है, जब आएगी अ, तो मुझे नहीं लगता कि हमें बोलने की कोई ज़रूरत पड़ेगी, इतनी बेहतरीन फिल्म है सर ये।
जी। तो कितना अलग किरदार दिखेगा दर्शकों को आपका?
बहुत अलग दिखेगा। आप मेरा मेकअप गेटअप आप देख रहे होंगे कि वो तड़कता भड़कता मेकअप मेरा नहीं है, ना ही इनका लुक है। हम लोग बहुत वो जो एक्चुअली जो अ, आम पब्लिक जो होती है, जो गांव के लोग होते हैं या जिस कास्ट को हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो उनका जो लुक होता है सेम होता है। तो हमारा कलर भी डाउन किया गया है, इनका भी डाउन किया गया है।
अभी तो थोड़े ठीक दिख रहे हैं हम लोग।
तो बहुत बहुत नेचुरल हम लोग शूट कर रहे हैं। बोलना नेचुरल एक्चुअली सबसे मुश्किल काम है नेचुरल शूट करना, you know दस बॉडीगार्ड दस लोगों को दिखा देना वो बहुत अलग है। तो बहुत मज़ा आ रहा है।
जी। तो कई फ़िल्मों में आप as a heroine role play की हैं, इसमें ही आपके हीरो नहीं हैं, आप खुद ही जो है स्ट्रगल कर रही हैं, तो आपको नहीं लगा कि आपके अपोजिट हीरो होना चाहिए था?
<laughs> अ, इस फिल्म में दो हीरो हैं, एक ये और एक मैं।
हम्म।
और मुझे भी किसी हीरो की सपोर्ट की ज़रूरत नहीं है बेसिकली।
और एक्चुअली देखा जाए तो हीरोइन तो यही हुई ना, हीरोइन का असली मीनिंग तो यही हुआ ना।
नहीं, इस फिल्म में दो हीरो है एक्चुअली, हीरो हीरोइन है ही नहीं, दो हीरो है।
हम ही दोनों हैं भाई बहन।
हाँ, तो इसमें दो हीरो है और दोनों की एक जर्नी है, जो एक जर्नी ख़त्म होती है तो उसको सपोर्ट करने के लिए दूसरा पुश करता है कि भाई ठीक है, हम कितने भी कमज़ोर क्यों नहीं है, अगर इंसान ठान ले तो कुछ भी कर सकता है।
जी।
तो वो वो चीज़ें हैं।
तो क्या कहना चाहिए फ़िल्म की मेकिंग टेकिंग को लेकर?
I think making बहुत ज़बरदस्त है, टेकिंग तो बहुत अच्छी है, क्योंकि बहुत सारे हिंदी के लोग हैं, देव सर है हिंदी से है, अ, अजय जी हैं, मतलब बहुत अच्छे तरीके से हम लोग काम कर रहे हैं। और राजेश राजेंद्र सर के बारे में तो अ, जितना कहा जाए उतना, जहाँ तक लोग मुझे कहते हैं आओ गेस्ट अपीयरेंस करो, एक गाना कर लो, you know item कर लो, क्योंकि तुम हीरोइन हो तो हमारे फिल्म में एक मसाला आ जाएगा। तो इन्होंने मुझे काली बनाने का सोचा कि मतलब एक गोरी लड़की को काली बनाऊं, नहीं तो यहाँ पे ये भी होता कि दूसरी को ले लो चाहे इसको ले लो, बट सर ने मुझ पे बिलीव दिखाया, तो thank you sir, thank you so much.
और प्रोड्यूसर साहब के बारे में क्या कहना है, वो कितना बिलीव किए आपके ऊपर?
हमारे अ, जो भी प्रोड्यूसर है, तीन प्रोड्यूसर है, सब बहुत अच्छे हैं। सागर सर भी बहुत अच्छे हैं और प्रियंका मैम तो अभी वो है नहीं, कहीं बाहर गई हुई हैं, बट हम उनको मिस कर रहे हैं। वो बहुत ही टैलेंटेड लेडी हैं और मतलब मुझे गर्व है कि मैं एक ऐसी फिल्म में काम कर रही हूँ जिसके डायरेक्टर प्रोड्यूसर मतलब जेन्युइन है एक्चुअली। नहीं तो यहाँ पे क्या होता है, एक इधर जाता है एक इधर जाता है, तो वो प्रॉब्लम नहीं है।
मऊ कैसा लगा आपको?
मऊ बहुत अच्छा लगा। I think मैं फर्स्ट टाइम शूट कर रही हूँ मऊ में, तो बहुत अच्छा है। यहाँ के लोग भी बहुत कोऑपरेटिव है, वो ऐसा नहीं है कि शूट नहीं करने दे रहे हैं। और सबसे इंटरेस्टिंग शूट यहीं पे हम लोग कर रहे हैं। <laughs> मज़ा आ रहा है करके।
तो ऑडियंस क्या कहना चाहेंगे इस फ़िल्म को लेकर?
आ, मैं ऑडियंस से यही कहूँगी कि thank you, आप थिएटर जा रहे हैं, फरिश्ते को आपने सपोर्ट किया, हमारी फिल्म भी थिएटर में लगेगी, आप प्लीज़ जाइए और हमें भी सपोर्ट करिए, क्योंकि डायरेक्टर प्रोड्यूसर हमें काम दे सकते हैं, लेकिन अगर मैं आगे बढ़ूंगी और मैं और काम करूंगी तो वो आप ही करवा सकते हैं। तो प्लीज़ अपनी शाइना सिंह को सपोर्ट करिए, आर्यन जी को सपोर्ट करिए, हमारे डायरेक्टर सर को सपोर्ट करिए, हमारे प्रोड्यूसर को सपोर्ट करिए, ताकि ये और फिल्में बनाएं।
इस फ़िल्म को लेकर आर्यन जी आप क्या कहना चाहेंगे?
फिल्म देखिए सर, जब ये फिल्म आ रही है तो लोगों के दर्शकों पे एक उनके दिल पे राज करेगी, मुझे तो पूरा विश्वास है और एक छाप छोड़ के जाएगी। और मुझे ये भी विश्वास है कि जब हमारी फिल्म आएगी मार्केट में तो वहाँ से जितने भी फिल्म मेकर्स हैं ये अपने टोपी को चेंज करेंगे और वो प्यार मोहब्बत वो वहाँ से निकल के कुछ अलग अलग चीज़ देंगे वो समाज को। और मुझे उम्मीद है कि दर्शक इसको पसंद करेंगे।
सैना जी अभी आपने फरिश्ते की बात किया खेसारी जी की फिल्म है अभी खेसारी जी का फिल्म एक और फरिश्ता संघर्ष टू का आज ट्रेलर आया क्या कहना चाहेंगे?
संघर्ष टू। I am so happy कि अब हमारी भोजपुरी भी ऐसी फ़िल्में बना रही है, संघर्ष जैसी फ़िल्में। संघर्ष पहले वाली हिट है, आपको पता है कितनी अच्छी फ़िल्म बनी थी, वो भी एक बेटी के ऊपर ही थी। तो अ, मैं बहुत खुश हूँ कि अभी वो चोली और वहाँ से निकल के हम एक अपनी जो हमारी कल्चर है, हमारे गाँव की, हम उस मिट्टी की खुशबू को दिखा रहे हैं और ये फ़िल्म भी उससे रिलेट करती है सर। तो I am so happy, I hope मैं आशा करती हूँ, अपने दर्शकों से भी कहती हूँ प्लीज़ जाइए संघर्ष देखिए और थिएटर में देखिए, फ़ोन और मोबाइल का चस्का छोड़ दीजिए आप लोग, फिल्म थिएटर के लिए होता है।
तो संघर्ष का ट्रेलर देखा आपने?
जी, बहुत अच्छा लगा मुझे, काम बहुत अच्छा लगा। खेसारी जी ने अपने आप पे बहुत एक्सपेरिमेंट किए थे और बहुत किया है और वो रिज़र्व भी करते हैं जिस लेवल पे वो है।
सर आपने संघर्ष टू का ट्रेलर देखा खेसारी जी क्या कहना चाहेंगे?
नहीं वैसे उनका लुक वगैरह मुझे बहुत अच्छा लगा है और मैं भी चाहता हूँ कि वैसे ही लुक में आऊँ, और लेकिन मैं अभी देखा नहीं हूँ और अभी टाइम नहीं मिला था, लेकिन अब मैं अभी जस्ट देखने जा रहा हूँ और काफ़ी अच्छा है, ऐसे ही होना चाहिए फिल्म यार, चेंज थोड़ा हो कुछ, भोज भोजपुरी जो है ना इसको थोड़ा चेंज किया जाए और कास्टिंग से लेकर और जो भी है उसको चेंज किया जाए। बहुत सी कमियाँ हैं, कमी तो खैर जितना भी चेंज करेंगे सब में कुछ ना कुछ कमी रहेगा ही, उसको चेंज किया जाए, कोशिश की जाए। कोशिश करेंगे तो सब कुछ बेहतर हो सकता है, बट कोशिश ना करें तो अलग बात है। लेकिन मैं दर्शकों से यही कहता हूँ हाथ जोड़ के कि आप लोग भोजपुरी को प्यार दीजिए, सपोर्ट कीजिए, कुछ कमियाँ हो तो उसको भी समझने की कोशिश कीजिए, धीरे धीरे चेंज हो रहा है हर चीज़।